देवी देवता, कोई कहता है 33 कड़ोर, कोई कहता है 33, ये देवी देवता है, ये परम भगवान नहीं है, इस बात को समझे, ये क्या है? ये देवी देवता है, ये परम भगवान नहीं है, जैसे कि एक फैक्टरी के अंदर बहुत सारे मैनेजर होते हैं, सुपरवाइजर होत सुचारू रूप से चले प्रण तो इनका मालिक एक होता है और मालिक की आग्या का पालन करना इन समस्त मैनेजरों का काम होता है उसी प्रकार इस भौतिक जगत के अंदर देवी देवता है जो की मैनेजर के समान है परम भगवान तो श्री कृष्ण है श्री राम जी है इन द मामी हैं चाची हैं हैं तो एक ही व्यक्ति अलग-अलग कारे कर रहा है इसी तरीके से भगवान श्री कृष्ण श्री राम विष्णु नारायन में इन में कोई आपस में भेद नहीं है पर दूसरी देवी देवताओं में हैं घीता में भगवान कहते हैं कि जो देवी देव कि और हिच acknowledgement है कि कौन बोलता है पता है काले, अक्षर, भेंस पराबर albums था, चाल है इस लिए काले, अक्षर भेंस पराबर albums सेयंसा जी बुद्धी में लिए भेद करना सिखो अरे तीन, चार, पाँच पिता जैसे हो सकते हैं पर तूप बीज देनारा पिता तो एक होगा थोड़ी बुद्धी लगाईए ज्यादा नहीं बोलना में लगाने को अधिक बुद्धी मत लगाने को बोलना थोड़ी से बुद्धी लगाई ये तोज़े आया और भगवद कीटा भागवदम ये स्पष्ट रूप में जो कि वेदों का सार बताये गए है वेदों का फल बताये गए है आधि शक्राचारी जिनमें का भगवद कीटा जो है सारे वेदों का सारे इसलिए ये ग्राम देवता तो और भी नीचे लेवल पे इस बात को समझेगा तरीका और बताएंगे कि कहां आपको और समझ में आ सकता इसके बारे में अध्यात में ग्यान कहां से लोग है तो अभी तो मैं आपको ट्रेलर दे रहा हूं फिल्म का ट्रेलर होता है छोटा साथा है एक मिनिट का कि क्या है इसके अंदर क्योंकि अगर घलत को घलत के चक्करे पड़ गए देवी देबताओं के चकरे पड़ गए तो पता लगा समय उतना ही लगएगा मैनद उतनी लगए कि पर दूफछा हिं जा मिले गा ऐस्थाई फल मिलेगा ओरे भाई उसी समय के अंदर उसी मेहनत से मुझे इस्थाई फल मिल सकता था जो कभी खतम नहीं होगा कंदू ये तो आधा अधूरा मिल गया क्या हो गया मेरा तो सारा करे कराये पे पानी फिर गया अंतवत्तु फलंते साम वरवान जीता में के